हलो नमस्कार दोस्तों सागत करते हैं आपका एक नई वीडियो में और काफी दिनों बाद वीडियो आ रही है इस पर देसे मैं माफी चाहूंगा लेकिन फिर से एक मेरे घर में टीवी लगी हुई है है एम आई फूरेक्स मॉडल है यह आज से दो या तीन साल पहले यह मैंने खरीदी थी और तब यह लेटेस्ट मॉडल था तो इसमें फाइप एक्स भी आने लगी है काफी कुछ इसमें सुधार किया गया है तो मैं पहले इस टीवी को आपको दिखा देता हूँ कैसी यह काफी छोटे बैजल्स हैं कहा जाए तो लंसम एक इंच के बैजल्स और इधर भी आप देखेंगे तो यही बैजल्स है कूली यह लेमिनेट पहले से आई हुई थी देख सकते हैं इस तरीका कुछ इनका रिमोट इस तरीकी का कुछ इनका रिमोट है और बड़ा यूजर फ अमेजन प्राइम वीडियो का इसमें बो दिया हुआ है गूगल असिस्ट दिया हुआ है अप एंड डाउन है बैक बटन है यह हम बटन है यह एम आई बटन है बॉलिम प्लस माइस बस इता चोटा सा यह है पड़ा यूजर फ्रेंडी बलब पढ़िया है आप कर लेते हैं है पोट की बात कि किस तरीकी तरे हैं जित्वी में पोट होते हैं यूएस्बी पोड्व जोचैए निजगे इसमें आपको तरीकी का पूर्ट आपको नजर आ रहे होंगे देखें जही पोर्ट हैं इसमें सारे पोर्ट दिये हुए हैं जो नॉर्मल सारे पोर्ट होते हैं इसे आप मोनीटर की तरह भी यूज़ कर सकते हैं पोर्ट देखके आपको समझ में आया होगा यहां पर नीचे ब्रांडिंग दी हुई है मैं इसे चालू करके देखाता हूँ आपको और इसके किस तरीके से करना है क्या है किस तरीके से देखिए लाइट ब्लिंग हुई और मैं इसका यूज़ करके चालू करूंगा और लाइट फिर ब्लिंक होगी और यह चालो हो जाएगी तो इस तरीके से देखिए और यहां पर आप एक चीज और ध्यान दीजिएगा कि इसकी प्रोसेशिंग कितनी है क्योंकि अब मुझे कि अच्छा काम किया आज तक कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं आई और इसकी प्रोसेशिंग आप मिनट के साब से देख सकते हैं मुझे यह ऐसा लगता है कि अभी दो साल में पहले तो ठीक थी समय के साथ कुछ कम हुई यह प्रोसेशिंग इसकी यह पूछ रहा है तो मैं इसस तो इस तरीक के यह सारे इसमें उप्रॉब्लम आते ही है देख सकते हैं आप इसे ऐसे ठीक जैसे मुझे यह हां से यह हून है M.I.T.V है हां से टीवी चला सकता है बैक करूं तो इसका इसका सीधा सिस्टम आ जाएगा जैसे यह दिखती है इस तरह के से देखती है तो आप आप देख सकते हैं, इसकी सब की बैजिंग है, सब की बैजिंग है, उपर माई कनेक्ट वगएरा, इससे ऐसे बढ़ा सकते हैं, टीवी, यूटूब, गूरल, डिजनी, और ये नीचे अगर करेंगे, अगर ये कनेक्ट रहेगा, तो ये कनेक्ट पर सारा कुछ दिखाएगा, मैं आपको यहां से तिवी कनेक्ट और के दिखाथा हो, कई तिवी मेरी कनेक्ट है, तो देखिये, ये प्रोस्यर्स ये है, इसकी अगर आप यहां से, लिवस्ता देख सकते हैं, पिक्चर क्वालिटी देख सकते हैं, आबाज देख सकते हैं, अब आती बेज shape के किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी तक और ये बिल्कुल बढ़िया काम कर रही है किसी भी तरी किसे में कोई प्रॉब्लम नहीं आई है मुझे तो मैंने जैसा का बताया है कि मैई 2020 में से बाई किया था तब से लगातार यूज कर रहा हूं लगातार चल भी रही है इसमें किसी तरह की रत्ती भर की कोई प्रॉब्लम नहीं आई है इसमें प्रोसेसिंग जरूर थोड़ी धीमी हुई है इसमें एक जो कभी मिले लगती है प्रोसेसिंग थोड़ी धीमी हुई है फुल एजडी 4K इसकी प्रॉब्लम नहीं है बिलकुल है आप एजडी के साथ चलाएंगे तो इसमें पूरा विवस्थित आपको आएगी जैस है कि मैं आपको चला के दिखा देता हूँ यह आप पिक्चर क्वाल्टी देख रहे हों सांड मैंने आपको सुनाई दी तो ऐसी सांड है इसकी और बस यही मेरा डिब्यू था इसे आप पाई कर सकते हैं लेकिन अब तो इसका 4X मॉडल आ गया तो मैं इसे दो बाई करने का था कि और लोगों की तरह में हर प्रोडक्ट का रिव्यू नहीं करूँगा जो मैं बहुत समय से यूज कर रहा हूं और यूज करते हुगे देख रहा हूं उसी कहा ही रिव्यू करूँगा जैनुवन रिव्यू आपको दूँगा ताकि और लोगों में और मुझ में कुछ अंतर रहें, आपका विश्वास बना रहें, आप विश्वास कीजिए मेरे पर, और मेरे सब्सक्राइबर बढ़ाईए, वीवर से बढ़ाईए सर, मैं इसी तरह के से आपको जैनुरन रिब्यू देता रहूंगा, यह मैं रिब्यू दो साल बार इसी लिए दे रहा हूं, क्य यही है इसके टीवी का रिब्यू, आप आसा करता हूँ कि आपको इस टीवी के बारे में जो नॉर्मल रिब्यू दे सकता था, यूजिस के बारे में, वो है, मैं समझता हूँ कि इसमें और आपको कुछ जानकारी चाहिए, तो इसके सबसे अच्छी बात है, के बेजल स्टेंड जो इसे पुट करने के लिए रहा है